हलो और वेलकम तो टेक असिस्टेंट फो ब्लाइड इफ यू आज का यह जो वीडियो है यह यूट्यूबर्स के लिए है खास करके यूट्यूबर्स इस वीडियो को पूरा देखे चाहे फिर वो बेसिक हो एडवांस हो या फिर उससे भी कोई एडवांस हो तो जरूर वीड अच्छा कहता हूं कि वीडियो को जो लोग जानते हैं वो लोग वीडियो को स्किप कर दे जो लोग नहीं जानते वो लोग वीडियो में आगे बने रहे लेकिन आज में यह नहीं कहने वाला हूं कि आज वीडियो को स्किप कर दे क्योंकि आज वीडियो देखना काफी री इसे आफेड़ेगे ही और यूटूबर नहीं है तो उनके पहचानपर इगर को यूटूबर है तो उनके लिए ये वीडियो जरूर शे एघाक कीज़ेगा क्योंकि आज में बात करने वाला क्यों क्युश्टेनी आता है तो कोई बीजानकरी नहीं जालती कि आपकी वीडियो में जो है और अलगाया ऑपक्य वीडियो में कॉपेरेट लगा है अब कॉपेरेट क्लेम का लगना इसका मिनिंग तो आप सभी लोग यूटूबर जानते हो क्योंकि आपका चैनल अगर अगर मॉनेटाइज हो गया तो आपके चानल पर जो भी आपके उस वीडियो का रेविन्यू होगा उस वेक्ति को जाएगा जिसका music या जिसका वीडियो जिसका content आपने यूज़ किया जिसके वीडियो में copyright claim लगा है आपका revenue जो है आपका जो money है वो उस वेक्ति को जाएगा तो हम लोग copyright claim कैसे check करें य वीडियो की YouTube का mail हमें नहीं आता है तो जो लोग यूटूबर है वो लोग वीडियो में बने रहें और जो लोग यूटूबर नहीं है तो अपने यूटूबर फ्रेंड्स को जो है आप यह वीडियो ज़रूर शेयर करें फिर आपका कोई भी यूटूबर यूटूब चान इडि ले रखाया है तो आपको कॉपिरेट क्लेम आएगा ठीक है और हम हमारी कम्यूटी में काफी सारे वीडियो में जो है कॉपिरेट क्लेम लगा है मैं इंडिविजल किसी का नाम नहीं लेना चाहता लेकिन आप सभी लोगों के लिए मैंने यह वीडियो बनाया है आप किस सारे से कॉपिरेट क्लेम चेक कर सकते हो आप कॉपिरेट क्लेम चेक करके आप उन क्लेम को हटा सकते हो ताकि आपका चानल मॉनेटाइज हो पाए मॉनेटाइजेशन के समय कोई भी प्रॉब्लम ना हो क्योंकि खास करके हमारी कम्यूटी में प्रॉब्लम होते ही है मॉन उसको जो है उसके कारण आपका monetization रुख गया तो यह नहीं चाहता और दोस्तों यह जानकारी मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि मेरे खुद के चैनल पर corporate claim आया था और मैंने मेरे YouTube के सभी वीडियो से corporate claim हटा दिया है तो आप लोग इस वीडियो को देखिए और जाने आपके वीडियो में corporate claim है या नहीं और अगर corporate claim हो तो मैं next वीडियो corporate claim कैसे हटाएंगे उसके लिए भी वीडियो जो है बनाने की कोशिच जरूर करूँगा और उसे आपको काफी जानकरी मिलेगी और ज्यादा जानने के लिए आप मेरी WhatsApp नमबर पे contact कर सकते हो मेरी WhatsApp नमबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और ज्यादा जानने के लिए वीडियो में बने रहे हैं वीडियो पसंद है तो लाइक करें शेयर करें friends of family के साथ और खास करें कि यूटूबर्स के पास ये वीडियो ज़रूर पहुशना चाहिए मैं हूँ आपका दोस्त जीतुराज चलिए शुरू करते हैं आज के इस न ब्राउजर में और देख लेते हैं किस तरह से आपके वीडियो में copyright claim आया है या नहीं आपको कैसे चेक करना यह देख लेते हैं तो जाएंगे ग्रोम ब्राउजर में ठीक है तो यहां पर मुझे सर्च करना यूटूब इसके बाद मुझे यूटूब का ओप्शन डारेक्ली मिल जाता है टॉप साइड जो है आपर शो करता है क्रोम तो आप यहां से इसको उपन कर सकते हो ठीक है अब यह पेज उपन हो गया है यहां पर आपको डेक्स्ट उपन करने है डेक्स्ट उपन करने के लिए आपको मौर उप्शन में चाना होता है मौर उप्शन में चलेंगे ठीक है अब यह डेक्स्ट उप साइड हमारे चानल की उपन हो गए लिखते है आपको इसमें जाना है अल्टिनेटव अकाउंट में अकाउंट प्रोफाल फोटो तो हम लोग इसमें चलेंगे ठीक है यह अब यह चानल में जाएंगे अब यहां पर देख लेते हैं क्या क्या आप्शन है अब अपने अल्टिनेट अकाउंट की पर आपने यॉर चैनल में जाने के वाद कस तमाईज चैनल आपको जाना है तो जैसे आप कुछ आपको कुछ औप्सिंस और मिलेंगे हम लोग टॉप राइट कॉर्णर में टॉच करेंगे तो यह वीडियो मैनेजर आपको ढूंड़ना है तो अब मेरा वीडियो मैनेजर ओपन हो गया मतलब कि मेरे चैनल के जितने भी सारे वीडियो है वह यहां पर आ गया है तो अब मुझे यह देखना है कि मेरे चैनल पर कॉपरेट क्लेम है कि नहीं तो मैं सभी वीडियो वन बाइवन देखूंगा यह देखिए चैनल वीडियो है यह देख सकते हैं यहां पर अगर आप कॉपी रेट क्लेम ऐसा लिखा हूँगे तो भी आपको जितने वीडियो पर कॉपी रेट क्लेम लगा हुआ हुआ है सबी दिखाए दिएगे अब इसने कहा कि आप जो वीडियो सेलेक करना चाहते है वह सेलेक करोंगे यहां पर आपको सारे वीडियो दिखाए दिएगे आप देख सकते हो वीडियो की ठीक है रिस्ट्रिक्शन मोर रिस्ट्रिक्शन वीडियो जाने की वही वीडियो जिसमें आपको कुछ इस्यू है तो आप उसको आपको हटा सकते हो एक्शन कर सकते हो उसके उपर मुझाने की यानि कि आप कॉपिरेट क्लेम और कॉपिरेट स्टाइक की ही बात कर रहा हूं है ठीक है ठीक है तो यह डीट की सबसे भी आपको बताएगा प्राइवेट अनलिस्टेट और स्केजूल यह मेरा एक वीडियो है अनलिस्टेट है तो इसको हम लोग फिर रहल छोड़ते हैं इसको नहीं देखेंगे हम लोग अब मेरा पहला वीडियो है इसके बाद यहाँ पर इसके बारे में पूरी डीटेयल दिखाएगा और इसमें कॉपरे ट्रेम लगा या नहीं यह भी बताएगा ठीक है यह टैटल है यह डिस्क्रिप्शन था प्रहिन, बूलर्ण पन्धर प्रहिल प्रहिंग जरो फ्रहिक य्रोड़ जरोट जरोपर जरोड़ involves चा Webs Перल ऑ agora दिल्स प्रहिंग जरोटरल यठरोड़ ऑ झ मा प्रहिंग लड़ेख प्रहिंग प्रहिंग भी फ्रहिंग ये ओडिये है इसका description है comment है view on YouTube options ठीक है public है ये non, अब यी जो non button आ रहा है अगर आपके वीडियो पे copyright claim या फिर इस वीडियो की वज़े से copyright strike होगा तो आपके हां पे non की ज़के copyright claim या फिर कॉफी रेट स्ट्राइक ऐसा लिखा हुआ आएगा आगे और देख लेते हैं यह मेरा दूसरा वीडियो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स वाला इस पर देख लेते कोई क्लेम आया है क्या इस पर भी नन बता रहा है अगर आपके वीडियो पर किसी भी वीडियो पर अगर क्लेम है तो यहां पर आपको यह बता देगा तो आपको इस तरह से यहां पर आके चेक करना है क्योंकि यूटूब जो है आपको कॉपिरेट क्लेम का मेल नहीं बेचता है कॉपिरेट क्लेम का कर लेते हो तो यूटूब की जो electronic machines से आपके वीडियो को copyright claim देती है अगर को manual ही अगर आपको claim देगा तो आपको mail आएगा लेकिन यह manual ही नहीं होता है यह automatically होता है इसलिए जो है आपको mail नहीं हाते copyright strike जो है न वो आपको YouTube mail कर देता है लेकिन यह copyright claim जो है वो आपको YouTube mail नहीं करता है copyright claim से basically होता यह है कि आपका जो channel monetize होगा पहले तो monetize होने के लिए काफी दिक्कत हो जाएगी क्योंकि copyright claim अगर आपको वीडियो में है आप अगर एक ही music लगातार यूज कर रहे हो तो copyright claim हर वीडियो में आएगा और चानल जो है monetize होगा नहीं तो इसके लिए issues हो सकते copyright claim आने पर आपका चानल monetize अगर हो भी गया in case तो आपके जो वीडियो का जो revenue है वो आपके जिस जो भी music अपने यूज किया जिस ने भी आपके वीडियो को copyright claim दिया हुआ है उसको जाएगा ना कि आपको ठीक है तो यह है इसलिए आप यहां पर आकर copyright claim देखिए और copyright claim किस तरह से हटाना है उसके लिए मैं next वीडियो में पूरी जानकरी आपको डिटेल में दूँगा तो चानल को सब्सक्राइब करके रखना और वीड दोस्तों के पास यह जरूर पहुचाई है क्योंकि हम लोगों को पता नहीं चल पाता है कि copyright claim है या नहीं इसलिए यह जानकरी आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ क्योंकि मेरे चैनल पर copyright claim आया था मैंने हटाया है और अगर किसी के चैनल पर copyright claim होगा तो वो जरूर copyright claim साथ मैं मिलता हूँ किसी और एपिसोड के साथ तब तक लिए जैहिन